नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबर को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। आज थम जाएगा विधानसभा चुनाव का प्रचार, 21 अक्टूबर को होगा मतदान। जी हां, हरियाणा, महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव और यूपी के 11, हिमाचल प्रदेश के दो सीटों पर उपचुनाव के लिए आज शाम छह बजे चुनाव प्रचार थम जाएगा। महाराष्ट्र में विधानसभा की दो सौ अट्ठासी जबकि हरियाणा में 90 सीटें हैं। इसके अलावा देश के अलग अलग राज्यों में चौंसठ विधानसभा सीटों पर भी उपचुनाव है। प्रधानमंत्री पद के लिए अभी भी सबसे लोकप्रिय नेता है modi, दूसरा कोई आसपास भी नहीं। जी हां, हरियाणा और महाराष्ट्र में 21 अक्टूबर को होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले न्यूज एजेंसी आईएएनएस और सी वोटर ने लोगों के बीच सर्वेक्षण किया। इस सर्वेक्षण के मुताबिक मतदाता मानते हैं कि प्रधानमंत्री पद के लिए narendra modi के करीब कोई भी नेता नहीं है। हरियाणा में किए गए सर्वेक्षण में इकहत्तर दशमलव छह फीसदी लोगों ने कहा कि modi प्रधानमंत्री बनने के लिए सबसे अच्छे उम्मीदवार हैं, जबकि महाराष्ट्र में पैंसठ फीसदी लोगों ने यही राय दी। modi congress की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी, उनके बेटे rahul gandhi और पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह सहित अन्य सभी नेताओं से काफी आगे हैं। यूपी विधानसभा उपचुनाव में विपक्ष को कुछ सीटों पर उलटफेर की उम्मीद, सपा बसपा ने लगाया जोर। जी हां, उत्तर प्रदेश के 11 सीटों पर हो रहे विधानसभा उपचुनाव में विपक्ष दल कुछ सीटों के परिणाम में उलटफेर होने की उम्मीद लगाए हुए हैं। इन 11 सीटों में से 9 सीटें पहले से भारतीय जनता पार्टी के पास थीं। वहीं रामपुर और जलालपुर की सीटों पर समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी का कब्जा था। रामपुर सपा के लिए नाक की सीट बना हुआ है और इसके लिए अखिलेश यादव भी जोर लगाए हुए हैं। इसके अलावा इगलास, घोसी और गंगोह पर विपक्षी दल अपना दावा कर रहे हैं। खाली modi modi बोलने से देश का काम नहीं चलने वाला है। जी हां, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने देश के खराब आर्थिक हालात के लिए प्रधानमंत्री narendra modi पर निशाना साधते हुए शुक्रवार को कहा कि खाली modi modi बोलने से देश का काम नहीं चलेगा। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र अच्छी स्थिति में नहीं है, लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है, ऐसे में देश कब तक चलेगा। गहलोत झुंझुनू के मंडावा में विधानसभा उपचुनाव में congress उम्मीदवार रीटा चौधरी के समर्थन में आयोजित जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि खाली modi modi बोलना, इससे देश का काम नहीं चलने वाला है। अभी जो स्थिति है वो मुझे मालूम है, व्यापारी का व्यापार ठप है, उद्यमी दुखी हैं, तो भी modi modi बोलते हैं। मुझे मालूम है कि कोई भय के मारे, कोई डर के मारे, तो पता नहीं कल modi कुछ भी करेगा हमारे लिए। राजस्थान congress में गुटबाजी चरम पर, अब निकाय चुनाव को लेकर आमने सामने आए गहलोत और पायलट। जी हां, राजस्थान विधानसभा चुनाव के बाद से ही सूबे में अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच चल रहा शीत युद्ध थमने का नाम नहीं ले रहा है। पार्टी में इस समय गुटबाजी चरम पर है। अब हालात ये है कि पार्टी के नेताओं ने खुलकर एक दूसरे की खिलाफत शुरू कर दी है। ताजा मामला है निकाय चुनाव को लेकर किए गए एक फैसले से जुड़ा हुआ। दरअसल अशोक गहलोत ने अपने पूर्व के फैसले को पलटते हुए ये घोषणा की कि निकाय चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होंगे। इसके बाद महज एक हफ्ते के भीतर गहलोत ब्रिगेड के खासम खास यूएचडी मंत्री शांति धारीवाल ने जयपुर, कोटा, जोधपुर में दो नगर निगम और दो मेयर का निर्णय ले लिया। इस फैसले का मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने स्वागत भी किया और सही करार दिया, लेकिन उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने साफ जुबान से कह दिया कि यह फैसला व्यावहारिक नहीं है और न ही इस फैसले से लेने के पहले कैबिनेट में चर्चा की गई, न पार्टी स्तर पर पूछा गया, लिहाजा मंत्रालय स्तर के इस फैसले से वो सहमत नहीं है। महाराष्ट्र और हरियाणा में विपक्ष का सुपड़ा साफ, बीजेपी को मिल सकती है बम्पर जीत। जी हां, महाराष्ट्र और हरियाणा विधानसभा चुनाव 21 अक्टूबर को होने वाले हैं। 24 अक्टूबर को ये पता चलेगा कि इन दोनों राज्यों में सत्ता के शिखर पर कौन सी पार्टी बैठती है। ऐसे राजनीतिक माहौल में एबीपी न्यूज ने सी वोटर के साथ मिलकर इन दोनों राज्यों के सियासी नब्ज टटोलने की कोशिश की है। सर्वे के मुताबिक सत्ताधारी एनडीए गठबंधन महाराष्ट्र में बम्पर जीत के साथ वापसी कर रही है, वहीं विपक्ष का सुपड़ा साफ होता दिखाई दे रहा है। हरियाणा में बीजेपी भारी मतों के साथ वापसी कर रही है। सर्वे के मुताबिक congress में चल रही फूट का असर जमीन पर भी दिखाई दे रहा है। महाराष्ट्र में कुल दो सौ अट्ठासी सीटें हैं और ओपिनियन पोल के मुताबिक बीजेपी और उसके सहयोगियों को दो सौ अट्ठासी में से एक सौ चौरानवे सीटों पर जीत हासिल कर सकती है। वहीं congress और उसके सहयोगियों को छियासी सीटों पर जीत मिल सकती है और अन्य के खाते में आठ सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं हरियाणा की कुल नब्बे सीटों में से बीजेपी विपक्ष पर सफाया करते हुए तिरासी सीटों पर जीत हासिल कर सकती है। वहीं congress के खाते में महज तीन सीटें जा सकती है। ओपिनियन पोल के मुताबिक अन्य के खाते में चार सीट जा सकती है। हरियाणा के सिरसा में बीजेपी के विरोधी उम्मीदवार गोपाल कांडा के लिए प्रचार करेंगी सपना चौधरी, पार्टी में हड़कंप। जी हां, हरियाणा चुनाव से ठीक पहले बीजेपी में शामिल हुई गायिका और डांसर सपना चौधरी को लेकर बड़ी खबर आई है। सपना चौधरी ने सिरसा में बीजेपी के विरोधी उम्मीदवार और हरियाणा लोकहित पार्टी के नेता गोपाल कांडा के लिए चुनाव प्रचार करने का ऐलान किया है। सपना चौधरी का वीडियो मैसेज वायरल हो रहा है, जिसमें वह ये कह रही हैं कि गोपाल कांडा और उनके भाई के लिए प्रचार करने वह सिरसा आ रही हैं। सपना के इस फैसले से बीजेपी में हड़कंप मच गया है।